दोस्तों, आज की वीडियो में कवर करूंगी ammonium sulphate के बारे में। ammonium sulphate को कौन-कौन से तरीके से यूज कर सकते हैं, परफेक्ट इसकी डोज क्या है, इसका कॉम्बिनेशन क्या है, कौन-कौन सी फसलों में यूज में लेना चाहिए, उसके साथ ही इसके बेनिफिट्स क्या है, संपूर्ण जानकारी कवर करूंगी। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। ammonium sulphate यानी कि दोस्तों इसमें ammoniacal nitrogen आता है 20.5% और उसके साथ ही sulphur आता है 23%। 100% वाटर सोलेबल फर्टिलाइजर ये आता है। nitrogen का अमोनियम फॉर्म इसमें आता है और साथ में sulphur का कॉम्बिनेशन ये आता है। urea का दोस्तों जब भी छिड़काव करते हैं या यूज करते हैं तो फसलों में कम से कम 4 से 5 दिन, इवन की 6-7 दिन भी लग जाते हैं रिजल्ट आने में। लेट रिजल्ट इसलिए आते हैं क्योंकि दोस्तों urea में जो nitrogen होता है पहले एमाइड्स में कन्वर्ट होता है, एमाइड्स के बाद में अमोनिया और अमोनिया के बाद में नाइट्रेट रूप में कन्वर्ट होता है और नाइट्रेट रूप में पौधे अपटेक करते हैं, तो इसलिए उसका रिजल्ट धीरे आता है। इसमें एक बॉन्ड कम हो जाएगा, यानी कि डायरेक्ट इसमें अमोनियम फॉर्म में आता है nitrogen, तो अमोनियम से डायरेक्ट नाइट्रेट में टूटेगा और पौधों को जल्दी मिलेगा, तो जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है। और उसके साथ ही sulphur का ये कॉम्बिनेशन है, तो यानी कि और भी ज़्यादा यूजफुल पौधों के लिए और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देने वाला ये फर्टिलाइजर आता है। अब ammonium sulphate को किस प्रकार की मिट्टी में यूज कर सकते हैं, तो जहाँ की मिट्टी का पीएच 7 से ऊपर होता है, यानी कि क्षारीय मिट्टी होती है, उस मिट्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल ये है। वहाँ की फसलों में ज़रूर यूज करना चाहिए। क्षारीय मिट्टी है अगर आपकी तो फिर इसी फॉर्म में आपको यूज करना चाहिए। इसके बेनिफिट्स की बात करूँ तो इसमें nitrogen और sulphur का ये कॉम्बिनेशन है, तो nitrogen और sulphur के बेनिफिट फसलों में देखने को मिलेंगे। nitrogen के बेनिफिट्स जैसा कि सभी किसान दोस्त जानते हैं कि वेजिटेटिव ग्रोथ के लिए फसलें हरी भरी रहें, क्लोरोफिल का निर्माण हो, उसके लिए nitrogen की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। और शुरुआती स्टेज में फसल बहुत अच्छी ग्रोथ करे, ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएं निकले, उसके लिए nitrogen की आवश्यकता होती है। और nitrogen एक मुख्य पोषक तत्व है, सबसे ज़्यादा पौधों में nitrogen की आवश्यकता होती है शुरुआती स्टेज में। और फसलों में अगर sulphur के बेनिफिट की बात करूं तो दलहनी फसलों में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाता है, तिलहनी फसलों में तेल की मात्रा बढ़ाता है, जिससे दाने की साइज और वजन अच्छा बढ़ता है। उसके साथ ही अगर आलू में यूज करते हैं तो स्टार्च की मात्रा बढ़ाता है। कंद वाली फसलें जैसे प्याज, लहसुन वगैरह, तो इनमें कंद की साइज अच्छी बनती है sulphur के यूज करने के।
उसके साथ ही हर प्रकार की फसलों में sulphur की आवश्यकता होती है। अधिक ठंड में ठंड से बचाता है, गर्मियों में गर्मी से बचाता है sulphur, और उसके साथ साथ ही sulphur बहुत अच्छा फंगिसाइड है और कुछ हद तक कीटनाशक का काम भी करता है। तो इसलिए फसलों में sulphur की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है और ज़रूरी होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हेल्प करता है, जिसे क्लोरोफिल ज़्यादा मात्रा में बनता है। sulphur की डिफिशियंसी है फसलों में तो जैसे ही nitrogen की डिफिशियंसी से पुरानी पत्तियों में पीलापन आएगा तो sulphur की डिफिशियंसी से नई पत्तियों में पीलापन आता है। सेम ही पीलापन आएगा, लेकिन sulphur की डिफिशियंसी से नई पत्तियों में और nitrogen की डिफिशियंसी से पुरानी पत्तियों में पीलापन आता है। ये इसकी पहचान होती है। Ammonium sulphate को कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं? तो जैसा मैंने आपको sulphur के बेनिफिट या nitrogen के बेनिफिट बताए कि हर प्रकार की फसलों में इनकी आवश्यकता होती है, चाहे सब्जी वर्गीय फसलें हों, चाहे रबी खरीफ की फसलें हों, चाहे दलहनी है, तिलहनी है या कंद वर्गीय फसलें, सभी प्रकार की फसलों में इसको यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों Ammonium sulphate को कब यूज करना चाहिए? तो फ्लोरिंग स्टेज से पहले पहले, जस्ट पहले आप इसको यूज कर लें, या फिर शुरुआती स्टेज में जब फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ हो रही हो उस टाइम में आप यूज कर लें, तो बहुत ही लास्ट तक बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आप फस-, किसी भी फसल में फ्लोरिंग स्टेज से पहले, जस्ट पहले पहले आप इसको यूज कर लें। कौन कौन से तरीकों से इसको यूज कर सकते हैं? तो इसको बेसल डोज में यूज कर सकते हैं, जड़ों में यानी कि छिड़काव विधि से फसल की जैसे ही जर्मिनेट हो जाती है उसके बाद में छिड़काव विधि से फर्स्ट पानी या सेकंड पानी या थर्ड पानी, यानी फ्लोरिंग स्टेज से पहले पहले आप इसको जड़ों में चला सकते हैं। ड्रिप से आप जैसे सब्जी वर्गीय फसलें हैं, ड्रिप से जो भी खेती करते हैं तो आप ड्रिप से भी चला सकते हैं। अब इसकी परफेक्ट डोज की बात करूँ तो दोस्तों ड्रिप से अगर आप खेती कर रहे हैं, ड्रिप से चला रहे हैं तो पाँच केजी पर एकड़ के हिसाब से चला दें और फ्लोरिंग स्टेज से पहले पहले दो बार आप चला दें, यानी दो बार पाँच पाँच केजी पर एकड़ के हिसाब से आप ड्रिप से चला दें, बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप बेसल डोज में यूज कर रहे हैं रबी खरीफ की फसलों में, जैसे जड़ों में आप छिड़काव करते हैं फर्स्ट पानी की से पहले या सेकंड पानी के पहले या थर्ड पानी के पहले, यानी छिड़काव विधि से आप यूज कर रहे हैं या बेसल डोज में आप यूज कर रहे हैं, तो फिर आप इसकी डोज लेंगे 15 से 20 केजी पर एकड़ के हिसाब से, बहुत ही अच्छा रिजल्ट फसलों में मिलेगा। प्राइस की बात करूँ तो दोस्तों ये 25 केजी का पैकेट है मेरे पास, जिस पे एमआरपी है चौदह सौ पचास रुपये और लगभग ये इतने में ही मार्केट में अवेलेबल होता है, बारह से चौदह सौ रुपये की समथिंग। प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है। और लास्ट में दोस्तों इसके कॉम्बिनेशन की बात करूँ तो इसका कॉम्बिनेशन कैल्शियम नाइट्रेट यानी नाइट्रेट फॉर्म वाले जो भी फर्टिलाइजर है उनके साथ में नहीं है, उनके साथ में आप यूज ना करें। जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।